Famous Hollywood actor Johnny Depp जो अपनी फिल्म्स में इसेंट्रिक कैरेक्टर्स प्ले करने के लिए जाने जाते हैं। हॉरर मूवी या नाइटमेयर ऑन एल्म स्ट्रीट से अपनी करियर की शुरुआत करने वाले Johnny Depp को TV series 21 jump street से पॉपुलैरिटी मिली। The Tourist, Benny and Joon, The Ninth Gate ऐसी डिस्टिंक्टिव अप्रोच वाली फिल्म्स में उन्होंने काम किया है। बट फिल्म इंडस्ट्री में उनको पॉपुलर किया उनके iconic character captain Jack Sparrow ने। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं about five amazing movies by Johnny Depp. तो लिस्ट में नंबर वन पर है पब्लिक एनिमीज। तो फिल्म में दिखाया गया है कि किस तरह 1933 में बैंक रॉबर जॉन डिलिंगर और उसका गैंग बैंक्स और रिच टारगेट्स को लूटते हैं और पब्लिक एनिमी नंबर वन बन जाते हैं। उनको रोकने के लिए जे एडगर हूवर सरकार से फाइनेंशियल सपोर्ट की डिमांड करता है और एजेंट मेलविन परविस को इस केस पर असाइन किया जाता है। लेकिन मेलविन डिलिंगर को हर कोशिश करने के बाद भी पकड़ नहीं पाता। तो हूवर अपने पर्पस को अचीव करने के लिए अब्यूजिव टॉर्चर और ब्लैकमेल का रास्ता आजमाता है। फिल्म में दिखाया गया है कि कैसे एक तरफ जहां परवेज डिलिंगर को पकड़ने में प्रॉब्लम फेस कर रहा होता है, वहीं दूसरी तरफ डिलिंगर एक डिजास्टरस फ्यूचर और अपने दोस्तों के मारे जाने की वजह से ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में खुद को फिट नहीं कर पाता। यही इस फिल्म में दिखाया गया है। अमेजिंग डायलॉग्स, कमाल की एक्टिंग और ज़बरदस्त स्टोरी लाइन के साथ फिल्म आपको ज़बरदस्त एंटरटेनमेंट देगी। नंबर टू पर है स्लीपी हॉलो। तो ये फिल्म एक हॉरर फैंटेसी मिस्ट्री फिल्म है जिसकी स्टोरी रिवॉल्व करती है एक यंग डिटेक्टिव इकाबॉड क्रेन के अराउंड, जिसको न्यूयॉर्क के एक छोटे से टाउन स्लीपी हॉलो में एक सीरीज ऑफ मर्डर्स के इन्वेस्टिगेशन के लिए भेजा जाता है। जब वो वहाँ पहुँचता है तो उसको मालूम चलता है कि जिन लोगों का मर्डर हुआ है वो लोग उस टाउन के काफ़ी नोटेबल लोग थे और काउंसिल क्रेन को हसायन हॉर्समैन, एक सरकटे घुड़सवार के बारे में बताते हैं। उनका कहना होता है कि वही ये सारे मर्डर्स कर रहा है। अब किस तरह क्रेन इस मिस्ट्री को सॉल्व करता है और कैसे वो इन मर्डर्स के पीछे की कहानी का पता लगाता है, ये जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। ज़बरदस्त एक्टिंग और कमाल की गॉथिक स्टोरी आपको देखने को मिलेगी। नंबर थ्री पर आती है फाइंडिंग नेवरलैंड। तो ये फिल्म एक ज़बरदस्त आर्ट वर्क है और कमाल की स्टोरी आपको देखने को मिलेगी। तो ये स्टोरी रिवॉल्व करती है ऑथर जे एम बैरी के रियल लाइफ रिलेशनशिप्स के अराउंड। जब बैरी की लाइफ में उसका अपनी वाइफ और चार बेटों से एक प्लेटोनिक रिलेशनशिप डेवलप हो जाता है तो वो एक प्ले लिखने के बारे में सोचते हैं जिसमें ऐसे बच्चों की कहानी है जो कभी बड़े ही नहीं होते। फैंटेसी प्ले जो आगे चल के वन ऑफ द बेस्ट और मोस्ट आइकॉनिक प्ले बनता है, पीटर पैन। फिल्म की स्टोरी हार्ट ब्रेकिंग तो है बट साथ ही साथ काफ़ी अपलिफ्टिंग भी है। फिल्म में दिखाया गया है इमेजिनेशन की पावर को कि वो कितनी पावरफुल होती है कि एक इंसान की पूरी ज़िंदगी बदल सकती है। नंबर फोर पर आती है Sweeney Todd the Demon Barber of Fleet Street. तो ये एक म्यूजिकल horror movies है जहाँ दिखाया गया है कि बेंजामिन नाम का एक बार्बर होता है जिसकी एक बहुत ही खूबसूरत बीवी और एक बेटी होती है, लेकिन लंदन का एक करप्ट जज उसको हासिल करना चाहता है, जिसके लिए वो बेंजामिन को एक ऐसे इल्ज़ाम में फंसा देता है कि उसको पंद्रह साल की सज़ा हो जाती है।
अब पंद्रह साल बाद जब वो वापस आता है तो उसको पता चलता है कि उसकी वाइफ की डेथ हो चुकी है और उसकी बेटी को उस जज ने अपने साथ रखा हुआ है। अब बेंजामिन मिसेस लवेट के मीट शॉप के ऊपर एक बार्बर शॉप ओपन करता है और किस तरह एक एक करके वो हर उस इंसान से बदला लेता है जिसने उसकी ज़िंदगी बर्बाद की। ये फिल्म में दिखाया गया है। मैं खुद भी म्यूज़िकल मूवीज़ का फ़ैन नहीं हूँ, बट ये फिल्म डेफिनेटली आप लोगों को पसंद आएगी। नंबर फाइव पर है Charlie and the chocolate factory, एक म्यूज़िकल फैंटेसी फिल्म जहाँ स्टोरी फोकस करती है चार्ली बकेट नाम के एक लड़के की लाइफ स्टोरी के ऊपर, जो कि गरीब लड़का होता है, पर उसकी लाइफ में एक टर्न आता है जब वर्ल्ड का मोस्ट अनयूजुअल कैंडी मेकर उसको और बाकी चार बच्चों को अपनी फैक्ट्री में visit करने का मौका देता है। पर स्टोरी में यही सरप्राइज़ नहीं है, असली सरप्राइज़ है विली वोंका के थ्रू डिसाइड किया हुआ वो स्पेशल ग्रैंड प्राइज़। अब आपको फिल्म में देखकर ये जानना है कि किस तरह उस फैक्ट्री के अंदर visit करने के बाद चार्ली की लाइफ बदलेगी। तो दोस्तों ये थी लिस्ट। फिल्म्स को देखने के बाद आप अपने ओपिनियंस मेरे साथ शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।